नमस्कार आपको स्वागत है लाइव उत्रप्रदेश में और आपके साथ मैं हूँ समीर कॉंग्रेस सरकार के दिगज नेता और जब केंदर में कॉंग्रेस की सरकार थी तब देश के पूरवित्त मंत्री पीच दम्रम इस वक्त मुश्किलों के दौर से गुजर रहे हैं कारण ये है कि उनका और उनके बेटे का नाम आई एनेक्स मीडिया केस में शामिल हुआ है उन पर आरोप है कि उन्होंने तैस सीमा से आगे बढ़कर विदेशों से धनराशी ली है इस मामले ने जब दिन का उजाला देखा तो चिदम्रम के गिरहबान खत्रे में पढ़ गये क्योंकि सीबियाई का हाथ उन तक कभी भी पहुँचना तै था पहले तो यह अपनी गिरफतारी से बचने के लिए इधर उधर भगते रहे लेकिन अंतकाल वो बड़े ही नाटकिये ढ़ंग से सीबियाई के हथे चड़े जिसके बाद सीबियाई उन्हें अपने साथ अपने कार्या ले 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 गई विशेश अदालत से सीबियाई दौरा उन्हें चार दिन की रिमांड पर भेज दिया गया है जहां पर उनसे लगातार पूछताच का सिलसिला जारी है देर राद बारा बजे तक उनसे पूछताच चली राद तक चले पूछताच के दौर के बाद वो सो सके हाला की वे सुबा साथ बजे से पहले ही उट गए जिसके बाद उन्होंने चाय पी और चाय पीने के बाद उनसे दोबारा पूशताच का सिलसिला शुरू हो गया गौर तलब है कि CBI की विशेश अदालत ने गुरुवार को पूर्व केंद्रिय मंत्री पी चिदंबरम को पूशताच के लिए CBI की चार दिन की हिरासत में भेज दिया था विशेश नियाधीश अजैक कुमार कुहार ने ये फैसला सुनाया पहले तो उन्होंने दोनों ही पक्षों की दलीले सुनी और दलीले सुनने के बाद उन्होंने फैसला सुरक्षित रख लिया जिसके कुछ समय बाद उन्होंने फैसला सुना दिया अदालत ने अपने फैसले में ये भी कहा कि पीच दंबरम के घर के सदस्य और उनके वकील उनसे मिलने के लिए स्वतंत्र होंगे CBI की अगवाही करते हुए सॉलिस्टर जनरल तुशार महता ने वरिष्ट कॉंग्रिस नेता को हिरासत में लेने की मांग की ऐसी और भी खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए लाइफ उत्तर प्रदेश